नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Online Study With Dk में। दोस्तों, हिंदी भाषा शिक्षाशास्त्र का इंपॉर्टेंट टॉपिक है अधिगम और अर्जन, तो इसके बारे में पढ़ेंगे, सभी टेट के लिए इंपॉर्टेंट है। और शुरू करने से पहले डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिए। सबसे पहले तो आपको Telegram link पर जुड़ना है, आपको वहाँ फ्री पीडीएफ आपको प्रोवाइड की जाएगी। Facebook page लिंक मिलेगा, वहाँ भी ज्वाइन हो जाना है, और अनअकैडमी लिंक मिलेगा, वहाँ भी आपके लिए अच्छे कोर्स रखे हैं, तो वहाँ जल्दी से फॉलो कर लीजिए। और अगर इस चैनल पर आप पहली बार आए हो तो बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। और विजिट जरूर कीजिए प्लेलिस्ट को, काफ़ी अच्छे अच्छे लेसन्स हमने और कॉन्सेप्ट टॉपिक हमने बनाए हैं, तो देखिएगा जरूर। सो डियर वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे YouTube channel को। सो now friends let's start. तो पढ़ते हैं अधिगम जो होता है लर्निंग, तो अधिगम का तात्पर्य होता है सीखना एवं अर्जन का तात्पर्य होता है अर्जित करना। हम किसी भी भाषा को अर्जित करते हैं, ग्रहण करते हैं, तो उसको कहा जाता है अर्जित करना, और अधिगम का अर्थ होता है सीखना। तो दोनों का डिफर मीनिंग होता है। नेक्स्ट है, किसी भी प्रकार के अधिगम की जो प्रक्रिया होती है, लर्निंग प्रोसेस जो होता है वो कॉन्टिन्यूस चलता रहता है, जीवन भर चलता रहता है, मृत्यु पर्यंत तक चलता रहता है। तो भाषा का जो अर्जन होता है डियर, भाषा को जब हम अर्जित करते हैं तो वो अनुकरण द्वारा करते हैं। लाइक बालक जो है अपने इन्वायरमेंट में वो आसपास के जो लोग हैं उनको बोलते हुए सुनता है, कैसे बोल रहे हैं, कैसे लिख रहे हैं, तो वो लिखता हुआ देखता है, उसे ही अनुकरण द्वारा सीखने का वो प्रयास करता है। सभी को पता है इमिटेशन द्वारा बच्चा सीखता है, अनुकरण द्वारा। अगर आप कैसे बोलोगे, कैसे लिखोगे, तो बच्चा भी वैसे ही बोलेगा और लिखेगा। तभी कहा जाता है कि अगर आप अच्छा बोलोगे, अच्छा काम करोगे, तो बच्चा भी वैसा ही करेगा। तो बच्चा अनुकरण द्वारा सीखता है। मेन में जो पॉइंट्स है डियर वही हमने इसमें रखे हैं, काफ़ी इतना बड़ा पैसेज हमने नहीं लिया है, मेन मेन जो पॉइंट है, ठीक है। बच्चा जो होता है जिस परिवेश में वो रह रहा है, अगर वहाँ के लोग जो है अशुद्ध भाषा बोलते हैं, लाइक अगर आप देख लेते हो कोई भी वो वर्तनी जो है वो गलत बोलते हैं, तो बच्चा तो ऑब्वियस है वो तो बोलेगा ही वैसे ही। और अगर आप गाली गलौज करते हो तो बच्चा भी देगा। कहते हैं हम कि बच्चा कहाँ से सीख कर आया ये गाली, तो शायद आपके परिवेश में ऐसे लोग हैं जो गाली देते होंगे, तो बच्चे ने भी सीख ली गाली और वो आपको दे दी, उसको ये नहीं पता कि ये गाली है क्या है, तो मतलब वो उसने बोल दी। तो इस तरह से अगर आपकी जो भाषा है वो अशुद्ध है, गलत है, तो बच्चों में अशुद्ध भाषा सीखने की जो संभावना है वो अधिक होती है। ओके, नेक्स्ट है अधिगम जो होता है डियर, लर्निंग जो होती है, कभी भी देखना जब आप सीखते हो ना तो उससे आपकी जो पर्सनैलिटी है उसमें चेंजेस आते हैं, आपका ओवरऑल डेवलपमेंट होता है, जिससे आपका जो लक्ष्य है उसको आप प्राप्त करने में आपको सहायता मिलती है। और अधिगम के बाद क्या होता है, जब आप सीख लेते हो तो आप क्या होता है स्वयं को मतलब खुद को और दुनिया को समझने के योग्य हो जाते हो, ठीक है। अधिगम के बाद जो है व्यक्ति स्वयं और दुनिया की समझ, अ, समझने के योग्य वो हो जाता है। और एक बात बताऊं, कोई भी अगर आपका सब्जेक्ट मैटर जो है, विषय वस्तु होती है, अगर आप उसको रटते हो तो उसको अधिगम नहीं कहा जा सकता। अधिगम उसको नहीं कहा जाएगा अगर आप किसी चीज़ को रटते हो, लेकिन अगर आप उसको समझते हो, सीखते हो, आप उसको आत्मसात करते हो, वो आपका अधिगम कहलाता है। तो ये जो होता है रट्टाफिकेशन जो होता है ना, वो आपका अधिगम नहीं कहलाता है। अधिगम तो वो होता है जब आप उसको भूलते भी नहीं हो और आपको दिमाग में वो परमानेंट रहती है कोई भी चीज़, है ना, भूलते नहीं हो आप। नेक्स्ट जो पॉइंट है, भाषाई योग्यता एक कौशल है जिसे अर्जित किया जाता है, सही है। जो लैंग्वेज कैपेबिलिटी होती है वो आप उसको अर्जित करते हो, ग्रहण करते हो, और इस कौशल को अर्जित करने की जो प्रक्रिया है बालक के जन्म के साथ ही प्रारंभ हो जाती है। बालक का जब जन्म होता है तो तभी से वो कौशल जो है उसको अर्जित करने लगता है। तो बालक का जो आ, मतलब बालक का जो भाषाई योग्यता कौशल है वो जन्म के साथ ही प्रारंभ हो जाती है। क्लियर। अगला है अनुकरण। वातावरण के साथ अनुक्रिया तथा शारीरिक, सामाजिक एवं मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं की जो पूर्ति है उसकी मांग भाषाई योग्यता के विकास में विशेष भूमिका निभाती है। डियर, जब भी आप सीखते हो तो लैंग्वेज के माध्यम से सीखते हो। देखो लैंग्वेज क्या होता है ना, एक ऐसा मतलब ऐसा साधन जो है, ऐसा मीडियम है जिसके द्वारा आप आपके जो विचार है, भाव है, उसको आप कम्युनिकेट करते हो, उसकी आप अभिव्यक्ति करते हो, है ना, और दूस उनके द्वारा ही आप दूसरे के विचारों को समझ सकते हो। अगर आप सीखते हो तो वो भी अपनी लैंग्वेज के थ्रू ही आपको समझाएगा। और सीखने की जो प्रक्रिया होती है, ये भी मैं आपको बता देती हूँ। कहा जाता है, काफ़ी क्वेश्चन ऐसे बनते हैं कि मतलब जो सीखने की प्रक्रिया होती है वो विद्यालय में ही होती है। नो, गलत है, क्योंकि विद्यालय में तो होती है, ठीक है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो विद्यालय में होगी, विद्यालय में ही आप सीखोगे। मतलब जो स्कूल के बाहर भी आप सीख सकते हो, कहीं भी आप जाते हो। कहते हैं कोई भी दिन आ, मतलब एक जैसा नहीं होता है, हर दिन नया होता है, हर दिन में कुछ चेंजेस होते हैं, आप कुछ ना कुछ सीखते रहते हो। कहीं भी आप जाते हो, फेयर में जाते हो, हॉस्पिटल में जाते हो, कम्युनिटी में जाते हो, घर में, कहीं भी आप किसी के सोशल इंटरेक्शन करते हो, सबसे आप सीखते हो, सोशल साइट से आप सीखते हो। तो मतलब सब जगह सीखने की जो प्रक्रिया होती है वो चलती रहती है, ठीक है। तो उसे कहते हैं सीखना, ठीक है। और एक चीज़ और बताती हूँ मैं आपको, जो एक सीखना होता है, मतलब अगर आप उसको रटते हो, है ना, रटते हो, अवधारणा को रटते हो और एग्ज़ाम देते हो, मतलब सीखा जो आपने एग्ज़ाम दिया और भूल गए, तो वो तो आपका अधिगम नहीं होगा, सही अधिगम नहीं होगा। लेकिन जब आप उसको समझते हो, उसको आप अर्जित करते हो, आत्मसात करते हो, है ना, अपना लेते हो, ठीक है, तो वो आपका क्या कहा जाता है, वही आपका सही तरीके से अधिगम कहलाता है, सीखना कहलाता है।
तो ये जो होता है भाषा अधिगम, तो भाषा में इसका इंपॉर्टेंट रोल होता है। और बच्चों में जो भाषाई योग्यता होती है उसका विकास भी धीरे धीरे एक निश्चित क्रम में होता है, एक सीक्वेंस वाइज होता है। अगर आप चलो ये तो भाषाई योग्यता का विकास है, अगर आप में किसी भी चीज़ का उसमें विकास करना हो, चलो मैं एक, एक टैलेंट लेती हूँ, लाइक आपको डांस सीखना है, ठीक है। डांस जब आप सीखते हो ये तो नहीं है कि आपको एकदम ही डांस आ जाएगा, सबसे पहले उसको एक बिल्कुल एक दो स्टेप बताते हैं, है ना, कि पहले ये दो स्टेप बताना है, फिर उसके बाद ये हार्ड करना है, है ना। तो ऐसे मतलब सीक्वेंस वाइज सिखाया जाता है। सिंगिंग है, सिंगिंग में सबसे पहले आपको लिरिक्स बता दी जाएंगे कि सारे गामा, तो ऐसे आपको बता दे, ये तो नहीं है कि एक, एकदम आपको सुर बता दी जाएंगे तो आपको एकदम ही गाना आ जाएगा, नहीं। तो कोई भी कार्य अगर हम करते हो तो सीक्वेंस वाइज ही करते हैं। तो बच्चों में जो भाषाई योग्यता का विकास होता है वो भी एक निश्चित क्रम में होता है, एक सीक्वेंस वाइज होता है, एक बिल्कुल पैटर्न के अनुसार होता है। तो इनसे रिलेटेड बनते हैं क्वेश्चन, देख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, पेन कॉपी उठा लीजिए। जन्म के जन्म से लेकर आठ माह तक बालक को किसी शब्द की जानकारी नहीं होता। जो जन्म से आठ माह तक का बच्चा होता है उसको किसी भी शब्द की जानकारी उसको नहीं होती है। नौ माह से बारह माह के बीच बालक जो है तीन चार शब्दों को समझने लगता है और अठारह माह के भीतर बालक जो है उसको दस से बारह शब्दों की जानकारी हो जाती है और दो वर्ष की आयु तक बालक दो सौ से अधिक शब्दों को वो सीख लेता है। और जब वो तीन वर्ष के भीतर होता है तो बालक क्या है, एक हज़ार शब्दों को वो समझने लगता है, सीखने लगता है। क्लियर है? तो इस तरह से वो एक निश्चित तरीके से सीखता है। और जो वो मतलब जो भाषाई विकास होता है उसका वो एक कॉन्टिन्यूस तो चलता ही रहता है। और जब वो सिक्सटीन ईयर की मतलब उसमें सोलह वर्ष की आयु तक आता जो है वो, तो वो एक लाख से शब्दों को समझने की योग्यता उसमें जो है वो विकसित हो जाती है। क्लियर है? तो इसको आप नोट डाउन कर लेना है। भाषाई विकास जो है उसकी जो प्रक्रिया होती है लिखने और पढ़ने का भी ज्ञान उसमें धीरे धीरे ही होता है। और बाल्यावस्था में क्या होता है, मतलब वो धीरे धीरे एक एक शब्द को पढ़ता है, लिखता है और उसके बाद मतलब उसके जो कौशल है उसमें एक स्पीड बन जाती है। तो इस तरह से उसमें विकास होता है। और शिक्षक जो है, टीचर्स जो हैं, अगर उसको लैंग्वेज में डेवलपमेंट करनी है तो उसकी, उसका जो प्रोसेस है उसका सही नॉलेज उसको होनी चाहिए। और उसके लिए बालक की जो भाषा से रिलेटेड जो समस्याएं होती हैं, लाइक वो अस्पष्ट उच्चारण जो होता है, गलत उच्चारण वो करती हैं, तुतलाते हैं, हकलाते हैं, है ना, तीव्र अस्पष्ट जो वाणी होती है, तो इसका समाधान वो कर सकता है। ठीक है, तो एक मेनली मुझे आपको बताना है जो भाषा का अधिगम, मैंने आपको भाषा का अधिगम के बारे में बताया है कैसे होता है, और अर्जन, अर्जन मैंने बताया आपको कैसे आप अर्जित करते हो लैंग्वेज को, ठीक है, अनुकरण के द्वारा करते हो। लेकिन इसके बारे में भाषा सीखने के संदर्भ में व्यवहारवादी जो थे, सभी को पता है ना डियर, व्यवहारवादी जो मनोवैज्ञानिक थे कौन कौन से थे वो, पावलोव और स्किनर जो थे, उन्होंने कहा था कि जो भाषा की जो क्षमता होती है ना, भाषा की जो क्षमता होती है वो अभ्यास, नकल एवं रटने से होती है, है ना। उन्होंने कहा था कि जो अभ्यास, नकल व रटने से भाषा की क्षमता प्राप्त होती है, तो ये कहा था व्यवहारवादी जो मनोवैज्ञानिक थे। लेकिन चॉम्स्की जो थे उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में उन्होंने review of Skinner's verbal behaviour में उन्होंने कहा था कि नहीं, वो एग्री नहीं करते थे। तो वो बोलते थे कि जो भाषिक क्षमता होती है ना वो जन्मजात होती है, बच्चा जन्म से ही उसमें क्षमता होती है। तो ये कहा था चॉम्स्की ने, ठीक है। तो इस तरह से उन्होंने अपने अपने बताए थे। और एक जो उन्होंने जीन पियाजे जो थे उन्होंने कहा था कि जो भाषा सीखने की जो प्रवृत्ति होती है ना, मतलब वो ना मतलब वो जन्मजात नहीं होती है। जीन पियाजे भी एग्री नहीं करते थे कि जो बच्चे सीखते हैं, भाषा को सीखते हैं, तो वो मतलब वो जन्मजात नहीं होती है, बच्चे जन्म से लेकर नहीं आते, वो जो मतलब पर्यावरण में रहते हैं, पर्यावरण के पर्यावरण में जिस परिवेश में वो रहते हैं तभी वो सीखते हैं। तो ये कहा था जीन पियाजे ने। और इन्होंने अपने संज्ञानात्मक विकास में जो इन्होंने वो दी थी ना, स्टेजेस दी थी, जो पूर्व ऑपरेशनल, कन्वर्ट ऑपरेशनल और फॉर्मल ऑपरेशनल, तो इस तरह से कि उन्होंने कहा था कि जो बच्चा है इन इन तरीके से वो चलता है, इस तरह से वो सीखता है कि वो आ, मतलब इस उम्र में ये सीखता है, सेकंड स्टेज में ये, थर्ड स्टेज में ये, तो उन्होंने कहा था और इन्होंने बताया भी था। लेकिन जो चॉम्स्की जी थे वो तो बिल्कुल डिफर थे। उन्होंने कहा था कि जो भाषा होती है ना, भाषा वो मतलब जो वो जन्म से ही लेकर आते हैं, वो जन्म से ही उनमें उनका विकास होता है, जन्मजात क्षमता होती है, ये कहा था चॉम्स्की ने। पूछा जा सकता है क्वेश्चन, प्लीज़ इसको याद कर लेना। पियाजे ने कहा था कि बच्चों में भाषा की जो क्षमता होती है वो जन्मजात नहीं होती है, लेकिन चॉम्स्की ने कहा था कि नहीं, जन्मजात होती है और भाषा सीखे जाने का जो क्रम होता है वो वैज्ञानिक पड़ताल भी उसके साथ साथ चलती रहती है। तो ये कहा था चॉम्स्की ने। और भाषा अधिगम और अर्जन के बारे में उन्होंने अपने अपने एक जो उनके पॉइंट ऑफ व्यू थे ना, ठीक है, वो उन्होंने अपने अपने तरीके से उसमें बताया था। और जो वाइगोत्स्की थे, सभी को पता है, उन्होंने तो समाज पर ही कार्य किया था। उन्होंने कहा था कि जो बच्चे समाज में इंटरेक्ट होते हैं, अंतक्रिया जब वो करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं, तो बच्चे सीखते हैं, तभी सीखते हैं और तभी उनमें वो जो सीखने का जो प्रोसेस है वो चलता है, ठीक है। तो ये था हमारा भाषा का अधिगम और अर्जन के बारे में। और मेन डेफिनेशंस इसके बारे में पूछी जाती हैं, तो ये देख लीजिए एक बार। गेट्स के अनुसार, गेट्स के अनुसार क्या था कि अनुभव द्वारा व्यवहार में रूपांतर लाना ही अधिगम है, ये गेट्स के अनुसार है, गेट्स की डेफिनेशन है। ई ए पील के अनुसार क्या था कि अधिगम जो है व्यक्ति में एक परिवर्तन है। सही बात है कि जब भी हम सीखते हैं डियर, हमारे ना पर्सनैलिटी में चेंजेस आते हैं, चेंज ऑफ बिहेवियर का होता है, आपका लर्निंग होती है जो उसके वातावरण के परिवर्तन के अनुसरण में होता है। वातावरण के जो परिवर्तन होते हैं, वातावरण से हमें जो मिलता है उससे हमें हमारी जो पर्सनैलिटी है, बिहेवियर है, उसमें जो परिवर्तन आती हैं उसके अनुसरण में होता है। तो ये ई ए पील के अनुसार था।
क्रो एवं क्रो के अनुसार जो था कि सीखना जो होता है वो आदतों, ज्ञान एवं अभिवृत्तियों का अर्जन है। इसमें कार्यों को करने के नवीन तरीके सम्मिलित हैं और इसकी शुरुआत व्यक्ति द्वारा किसी भी बाधा को दूर करने तथा नवीन परिस्थितियों में अपने समायोजन को लेकर होती है। इसके माध्यम से व्यवहार में उत्तरोत्तर परिवर्तन होता रहता है। यह व्यक्ति को अपनी आ, अपने अभिप्राय अथवा लक्ष्य को पाने में समर्थ बनाती है। तो ये थी डेफिनेशन क्रो एंड क्रो की, और मेनली तो इसमें यही पूछा जाता है, बस यही ऐसी डेफिनेशन आती है कि सीखना आदतों, ज्ञान एवं अभिवृत्तियों का अर्जन है। तो किसका, किसकी है ये? क्रो एंड क्रो की। और मोस्टली डियर वैसे डेफिनेशन आती तो नहीं है CTET में, एक दो ही पूछी जाती है, वो भी किसी ईयर में आई होगी। लेकिन जो ये है ना डेफिनेशन, ये UPTET, एच टेट और रीट इनमें ज़्यादा पूछी जाती है, तो फिर भी मैंने इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है। तो यही टॉपिक था भाषा का जो अधिगम है, हम कैसे भाषा को सीखते हैं, किस किस तरीके से सीखते हैं, और अर्जन क्या होता है वो हमने सब बताया आपको। अर्जन और अधिगम अलग अलग होता है, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है आपको क्लियर लगा हो, अच्छा लगा हो, समझ में आया हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए, और किस वीडियो पर, किस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हो कमेंट ज़रूर कीजिए। Thanks for watching my videos. Do like, share and subscribe my channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।